गाइस, मैं हूं Dr Charanjeet Singh, senior lecturer chemistry, government higher secondary school Sarinsar. बच्चों, आज का टॉपिक हमारा जो है वो ड्रग का इंटरेक्शंस है, Drug Targets जिसको बोलते हैं हम। यार Drug Targets क्या है? टारगेट तो टारगेट है भाई, तो जिस टारगेट को हिट करना है तो वहाँ ही लगना चाहिए निशाना। तो दवाई बनाने वालों ने भी, फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने भी बड़े तरीके से पहले बायोमॉलिक्यूल्स को स्टडी करा हुआ है। बायोमॉलिक्यूल्स के जैसे स्ट्रक्चर हैं, उनकी ओपनिंग्स भी होती हैं, उनकी एक्टिव साइट्स भी होती हैं, उस हिसाब से मेडिसिन जो है वो तैयार की जाती है और वैसे ही उनके स्ट्रक्चर भी बनाए जाते हैं similar to the natural biomolecule structures, ताकि कोई चीज़ अगर सबस्ट्रेट रिएक्ट कर रही है किसी चीज़ के ऊपर तो हम जो मेडिसिन दें वो भी वैसे उसी शक्ल की हो और वैसे ही काम करके दिखाए। तो यहाँ क्या होता है बच्चों कि बायोमॉलिक्यूल जो टारगेट्स में आते हैं वो मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं, उनमें प्रोटीन्स हैं। अब प्रोटीन्स में सबसे बड़ी एग्जांपल्स आती है हमारे पास एंजाइम्स। एंजाइम्स होते हैं, receptors होते हैं। एंजाइम जो होते हैं वो होते हैं कैटलिस्ट। उनका काम क्या होता है कि रिएक्शन के रेट को बहुत ज़्यादा फास्ट कर देना। अरे इतना फास्ट कि एक समय का खाना खाया हुआ अगर एंजाइम नहीं हो तो 50 साल लगेंगे उसको पचने में, डाइजेस्ट होने में, मेटाबोलाइज होने में। लेकिन एंजाइम 10 घंटे के अंदर या 12 घंटे के अंदर उसका मेटाबॉलिज्म कर देता है और रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है, बायोकेमिकल रिएक्शन जो होती है। अब इन एंजाइम में क्या ऐसा कमाल होता है, तो बच्चों देखिए कमाल क्या होता है कि एंजाइम की एक पर्टिकुलर शेप होती है, जैसे ये शेप है एंजाइम की, और एंजाइम की जो शेप में आप एक चीज़ देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो मुंह इसका खुला हुआ है, ये जो खुला हुआ मुंह है इस जगह को बोलते हैं एक्टियोसाइट। एक्टियोसाइट है ये, एस आई टी, ये एंजाइम की एक्टियोसाइट है। साइट माने जगह, बड़ी एक्टिव है ये। जिस चीज को भी अगर एंजाइम की हेल्प लेनी होगी रिएक्शन कंप्लीट करने को, उसको इसके मुंह में जाना पड़ेगा। इसको मुंह नहीं बोलेंगे हम, एक्टिव साइट में आना पड़ेगा। अब आप सोचोगे सर ये एक्टिव साइट में खुद ही आती है, अरे इसके एंजाइम के पास ऐसा कमाल का जादू होता है, ये यहाँ फंक्शनल ग्रुप रखता है, यहाँ डाइपोल्स रखता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स के लिए ऐसे एलिमेंट्स यहाँ रख देता है कि जो सबस्ट्रेट यानी कि जो भी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स है बॉडी के अंदर, उसको बोलता है आजा भाई आजा, और उसको welcome करता है और जैसे ही यहाँ इसके पास आता है तो ये एक्टिव हो जाता है एंजाइम। और फिर वो जो सबस्ट्रेट होता है बच्चों, देखिए जैसे मैंने ये सबस्ट्रेट की शक्ल बनाई हुई है, जैसे इसको उठाया यहाँ से और यहाँ पर फिट आ जाता है, और जैसे ये फिट हो गया तो ये देखो फिट होने की डायग्राम, ये बिल्कुल फिट हो जाएगा और अंदर रिएक्शन शुरू हो जाएगी। तो जिस जगह पर एंजाइम ने इसको पकड़ लिया इसको बोलते हैं, ये देखिए एंजाइम होल्डिंग सबस्ट्रेट, ये सबस्ट्रेट है, एंजाइम ने इसको पकड़ के रखा हुआ है। अब आप बोलोगे पकड़ने के लिए कौन सा जादू है, मैंने कहा हाइड्रोजन बॉन्डिंग, फंक्शनल ग्रुप्स हैं यहाँ पर, कौन दे रहा है, एंजाइम निकाल रहा है अपने अंदर से, और डाइपोल इंटरेक्शन जो इसको पकड़ के रखती हैं और केमिकल रिएक्शन पूरी होती है। वही चीज़ मैंने यहाँ लिखी, ड्रग टारगेट इंटरेक्शन में क्या होता है, हमने कहा protein which perform the role of biological catalyst are enzymes. Protein, अब एंजाइम प्रोटीन्स होते हैं, याद रखना है, और इनका काम है कैटलिसिस का। और Drug Targets किस पे हिट करेंगी, एंजाइम के ऊपर। तो पहला टॉपिक हमारा एंजाइम एज Drug Targets. जब एंजाइम एज ड्रग टारगेट की बात हम कर रहे हैं तो मैंने पहले the first function of enzyme is to hold the substrate for a chemical reaction. पहला काम एंजाइम का कि सबस्ट्रेट को पकड़े और इसके मुंह में लाए, एक्टिव साइट पे लाए, मुंह नहीं बोलना इसको, एक्टिव साइट बोलते हैं हम। और जैसे ही यहाँ आएगा आगे फिर ये देख लेगा, active site of enzyme hold the substrate. जैसे यहाँ आए तो इसमें इतना दम है कि सबस्ट्रेट को खींच के पकड़ रखते हैं। Substrate molecule in a suitable position, एक पोजीशन पकड़ता है, ऐसे पकड़ना है, ऐसे पकड़ना है, जैसे इसकी अपनी शक्ल होगी ना वैसे ही पकड़ेगा। Position so that it can be attacked by the reagent effectively, ताकि जैसे ही यहाँ आए और इस पर अटैक हो, अच्छी तरह से अटैक हो, सबस्ट्रेट और एंजाइम के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो आपस में रिएक्शन करें ताकि केमिकल रिएक्शन पूरी हो। Substrate bind to the active site of the enzyme through variety of interactions such as ionic bonding. ये है सबस्ट्रेट, कहता है ये बाइंड मैंने चिपक जाती है इसके साथ। कौन सी फोर्सेज हैं ये याद रखनी है, आयनिक बॉन्डिंग है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, वंडरवाल्स फोर्सेज हैं, इंटरेक्शंस, वंडरवाल इंटरेक्शंस हैं, डाइपोल इंटरेक्शंस हैं। याद करिएगा, ये छोटी छोटी बातें हैं। और सर चलता है जी, चलता है। अरे शैलो नॉलेज मत करिए। If you are preparing for JEE Mains, IITs and NEET, आपको ये चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। और बोर्ड के एग्जाम के लिए भी याद रखने में कौन सी फोर्स ने क्वेश्चन तोड़ मरोड़ के पूछे जाते हैं। तो ये जितना मैंने लिखा है इसको या, याद रखिए, प्रैक्टिस करिए, समझिए। तो मैंने पहले कहा enzyme as drug, drug target, तो एंजाइम का पहले हम रोल समझा रहे हैं कि एंजाइम की शक्ल कैसी होती है, उसकी एक्टिव साइड होती है एक साइड, और उस एक्टिव साइट पे एंजाइम क्या करता है कि फंक्शन को प्रोवाइड करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वहाँ पर, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस होती है ताकि सबस्ट्रेट यहाँ आए और उनकी मदद से इसको होल्ड करे, खींच के पकड़ के रखे यार। और पकड़ लिया जब तो रिएक्शन अपने आप शुरू होगी। ये पहला पॉइंट था एंजाइम का जो काम करने का तरीका क्या होता है। दूसरा क्या होता है, the second function of enzyme is to provide functional group that will attack the substrate and carry out chemical reactions. ये मैंने पहले ही बोल दिया, दोनों मैंने इकट्ठे ही कर दिए। तो पहले में ये कह रहा है कि इसको साइट प्रोवाइड करे और साइट की शक्ल वैसी हो जैसी सबस्ट्रेट की शक्ल है, और सबस्ट्रेट और ये आपस में बंध जाएंगे, पकड़ लेगा ये इसको। और पकड़ने के लिए कौन सी force, hydrogen bonding, van der Waals forces, van der Waals interaction, dipole dipole interaction, ये होगा। और दूसरा काम है कि एंजाइम की ड्यूटी है कि यहाँ से फंक्शन को पकड़े, फंक्शन को रिलीज करे ताकि वो सबस्ट्रेट को पकड़ने में मदद करे। ये है एंजाइम का normal catalytical action of enzyme. ये होता कि कैटलिस्ट एंजाइम वाकई ही कैटलिस्ट होते हैं और चीज़ को एक्टिव साइट पे लाते हैं सबस्ट्रेट को और वहाँ रिएक्शन करते हैं। ये था कि एंजाइम का एक्शन कैसे होता है, तो मुंह पे होता है। अब दूसरा था ड्रग एंजाइम इंटरेक्शंस। एंजाइम तो बच्चों आपको पता है, नॉन मेडिकल वाले थूक हमारे मुंह में सलाइवा, ये भी एंजाइम है। ऐसी बॉडी में कितने ही एंजाइम्स होते हैं, आपने टेंथ में पढ़ा पेप्सिन वगैरह, जो काफ़ी सारे एंजाइम ने टेंथ में पढ़े हुए आपने। अब पता ड्रग एंजाइम इंटरेक्शंस, अब बात कर रहे हैं ड्रग की। अब यहाँ देखिए, ये जो है ड्रग का मॉलिक्यूल है और ये कौन सा मॉलिक्यूल है, ये सबस्ट्रेट का जो बॉडी के अंदर है हमारे नेचुरल रूटीन वर्क में। अब ये जाता है इसके अंदर तो रिएक्शन चल रही है। मान लो इनके कभी एंजाइम बॉडी में कोई फालतू बच गए, अनवांटेड एंजाइम बन गए जो हमें फ़ायदा नहीं पहुंचा रहे लीवर वगैरह में, हम कहते हैं यार लीवर में कोई एंजाइम एक्स्ट्रा बन गए, कभी डॉक्टर बोलते हैं तो कहते हैं यार तेल वगैरह खाना बंद कर दो ज़्यादा। तो उस वक्त क्या करते हैं, तो वो सबस्ट्रेट क्या होंगे, जो ऑयल वगैरह जो भी है वो यहाँ जाएंगे और वहाँ हमें नुकसान पहुँचाएंगे, जो लीवर को डैमेज करेगा। ऐसे सबस्ट्रेट के बदले हम चाहते हैं कि ये दवाइयाँ यहाँ जाएँ, और ये दवाई का मालिक की शक्ल भी वैसी ऐसी है। अब इनमें क्या होगा, इनमें कंपटीशन होगा। अगर हमारी जो मेडिसिन है, कैप्सूल है, चाहे किसी फॉर्म में उन्हें दिया हुआ है, उसके मालिकुल की शक्ल जो है एंजाइम के मालिकुल से बेटर होगी, तो वो मेडिसिन वाला मालिकुल यहाँ चला जाएगा, इसको ड्रग बोलेंगे। ड्रग जैसे यहाँ आ गई ड्रग, ये कौन, ये मैंने बोलता एक अगर ये होता एक ये होता तो इनमें से ये पहुँचता दवाई वाला यहाँ। दवाई बनाने वाले ऐसे ही कहा, ऐसे ही बनाते बार ये समझदारी रखी है उन्होंने कि जो नेचुरल वाला है, जो हार्म कर रहा है वहाँ पर, वो नहीं पहुँचे, उसके बदले दूसरा पहुँचे।
फिर तब क्या होगा, ड्रग एंजाइम इंटरेक्शन, इंटरेक्शन कैसे होगा, जब ड्रग चला जाए, अब ड्रग पहुंच गई यहाँ पर, देखो ड्रग का मालिक्यूल यहाँ आ गया। Drug inhibit the activities of enzyme, enzyme की एक्टिविटी को ड्रग इनहिबिट मैंने रोक लेगी। जैसे ये बैठ गई ना, ड्रग बैठ गई तो एंजाइम जो काम कर रहा था, अरे उल्टी उल्टी रिएक्शन चला रहा था, वो रुक जाएंगी। These can block the binding site of the enzyme and prevent binding of substrate. अभी जब ये पहले आकर यहाँ बैठ गया, ये यहाँ पर से आकर इधर बैठ गया, एक्टिव साइट ब्लॉक हो गई। जब ये ब्लॉक हो गई तो अब सबस्ट्रेट का मालिक्यूल, ये मैंने सबस्ट्रेट बनाया हुआ, ये अब यहाँ नहीं आ पाएगा। अब बोले सर ये क्या होने गया, अरे इसकी फिटनेस नहीं आई पूरी, उससे वो बस पे बेस्ट फिट है। इसको बोलते हैं कंपटीशन हो जाता है ड्रग में, ड्रग के मॉलिक्यूल्स में और सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल में कंपटीशन होता है, और ड्रग का मॉलिक्यूल जीत जाता है और बैठ जाता है यहाँ पर एंजाइम की एक्टिव साइट पर, और एक्टिव साइट पर बैठते ही जो काम ये ड्रग, जो सबस्ट्रेट का मॉलिक्यूल एंजाइम के ऊपर बैठकर अनवांटेड रिएक्शन कर रहा था, वो अनवांटेड रिएक्शन रुक जाएगी एंजाइम की और एक पॉजिटिव रिएक्शन चलेगी जो बॉडी के फेवर में होगी। और उस तरह से इस कार्रवाई को रोका, इसने इस कार्रवाई को रुकाया, क्योंकि कार्रवाई तभी, इसने तभी पंगा डालना था जब सबस्ट्रेट यहाँ पहुंचता, सबस्ट्रेट पहुंचे नहीं तो अब रिएक्शन फेवरेबल होगी, अनफेवरेबल नहीं होगी। फिर क्या होता है, ड्रग, ये ड्रग करती क्या वहाँ जाकर, ऐसी ड्रग्स जो वहाँ पहुँचती है उनको बोलते हैं एंजाइम इनहिबिटर्स। इन ड्रग्स का काम होता है कि एंजाइम की एक्टिविटी को रोकें, ऐसी ड्रग्स को बोलते हैं enzyme inhibitors. Drug inhibit the attachment of substrate on active site enzyme in two ways. अब ड्रग, ये ड्रग कैसे एंजाइम की एक्टिविटी को रोकती है, इनहिबिट कैसे करती है इसकी एक्टिविटी, दो तरीके हैं। एक तरीका इन दोनों में कंपटीशन होता है सबस्ट्रेट के मालिक्यूल में और ड्रग के मालिक्यूल में, ड्रग का मालिक्यूल यहाँ पहुंच जाता है और रिएक्शन को रोक लेता है, एक्टिव साइट पर ड्रग पहुंच जाती है। दूसरा तरीका है कि ये ड्रग का मालिक्यूल क्या करता है, ये ड्रग का मालिक्यूल एक्टिव साइट पर नहीं जाता है। अब मैं ऊपर वाले डायग्राम को मिटाने जा रहा हूँ बच्चों, मिटाना इसमें इधर ही कर रहा हूँ मैं। ड्रग का मालिक्यूल यहाँ चला जाता है और इस जगह पर जाके ये फिट हो जाएगा। अब ये ड्रग मालिक्यूल यहाँ आ जाएगा, ड्रग का मालिक्यूल, ड्रग मालिक्यूल, ड्रग लिखते सीधा, ये ड्रग वाला मालिक्यूल यहाँ चला जाएगा। अरे एक्टिव साइड पर नहीं चले, ये उल्टी साइड पर एंजाइम के अंदर, इस जगह को बोले एलोस्टेरिक, एलोस्टेरिक साइट। अब जो मैं यहाँ लिखने जा रहा हूँ इसका नाम है allo, A double L O, allosteric site.
ये ड्रग मॉलिक्यूल एलोस्टेरिक साइट पे चला जाता है। जैसे बच्चों ये यहाँ जाता है तो एक्टिव साइट की शक्ल चेंज हो जाती है। अब ये शक्ल ऐसे नहीं रहेगी, यहाँ से ये थोड़ा काम में ये बड़ा चौड़ा था ना, अब ये ऐसी प्लान जैसी हो गई। तो, तो इसका मतलब क्या होगा, the shape of the enzyme changed, यानी कि एंजाइम का एक्टिव साइट के बदले एलोस्टेरिक साइट पर अटैच हो जाना, एंजाइम का नहीं है, ड्रग का। और इस ये नॉन कॉम्पिटिटिव मेथड है, क्योंकि वो जो सबस्ट्रेट का मालिकुल वो तो वो भी वो इधर ही है, वो तो ऊपर से आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इससे ये से नीचे से घुस गया यहाँ पर, एंजाइम की पुट्ठी साइड से घुस गया ये यहाँ पर। और इस साइड का नाम है एलोस्टेरिक साइट, और एलोस्टेरिक साइड पर घुसने से ऊपर वाली ऊपर अब सबस्ट्रेट की भी शक्ल ही बदल गई, तो वहाँ फिट ही नहीं आ रहा वो वाला सबस्ट्रेट। तो इस तरह से ये एंजाइम यहाँ, और ये जो ड्रग का मालिकुल है यहाँ रहेगा, अपनी कार्रवाई करेगा, फिर वापस ब्लड में आएगा, फिर अगर नहीं हुआ काम तो फिर दोबारा जाएगा, दो तीन दिन ये कार्रवाई चलती रहती है। जैसे इसको अटैच होता है शेप चेंज हो जाती है एंजाइम की, और कैसी हो जाती है, ऐसी ऐसी। और जैसे ही ये इसको छोड़ता है ना, दोबारा ये रीगेन कर, तो छोड़ा इसने तो शेप भी दोबारा वैसी होगी, ये दोबारा ऐसी हो जाएगा। अब दोबारा ये फिर एलोस्टेरिक साइड पर आएगा तो फिर इसकी शेप ऐसी हो जाएगी। ये formation and deformation of active site of the enzyme takes place, यानी कि ड्रग का मॉलिक्यूल एलो, एलो ये इस साइड पर जिसको हम बोल रहे हैं एलोस्टेरिक साइट, एलोस्टेरिक साइट पर ड्रग का मॉलिक्यूल अटैच हो रहा है, तो वो क्या कर रहा है, एक्टिव साइट की डिफॉर्मेशन हो रही है, एंजाइम की शेप चेंज हो रही है। और जैसे, क्योंकि ये आपने सोचना कि पकड़ के रखता है इसको, अपना काम करता है, छोड़ के आ जाता है, फिर उसकी शक्ल बदल देता है, जैसे छोड़ता तो फिर वो अपनी जगह पर जाता है, फिर दो तीन दिन रहता है ब्लड में, फिर जाएगा, फिर ठोकेगा उसी जगह पर और फिर उसकी शक्ल चेंज करेगा। लेकिन सबस्ट्रेट को वहाँ पहुँचना नहीं देता, क्योंकि सबस्ट्रेट अगर वहाँ पहुँचता तो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तभी तो बीमारी हुई है। और सबस्ट्रेट का मैंने वही कहा ना, अगर किसी को लीवर में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो डॉक्टर ने तेल नहीं खाना, बंदे तेल फिर एक्स्ट्रा खा रहे हैं तो तेल जो है वो मालिकुल दोबारा घुस रहा है, ऑयल वगैरह का जो मालिकुल बन रहा है वो पॉइजन का तौर पर उस वक्त हम उससे बचने के लिए दवाई ले रहे हैं। तो बच्चों ये था, तो इसमें मैंने यही लिखा दूसरे पॉइंट में कि drug compete with the natural substrate for their attachment on the active sites of an enzyme, such drugs are called competitive substrate. जैसे इसमें कंपटीशन हुआ, ये सबस्ट्रेट था, ये ड्रग थी, दोनों को कंपटीशन और ड्रग जीत गई, तो इस तरह से बीमारी नहीं हुई, यहाँ पर बीमारी ठीक होने के चांस हो गए। दूसरा पॉइंट क्या था कि some drug do not bind to the enzyme active site, these bind to a different site of enzyme which is called allosteric sites. तो कुछ ड्रग्स ऐसी हैं कि इसके बदले यहाँ नहीं बाइंड हो रही है, यहाँ बाइंड हो रही है, और जब यहाँ बाइंड हो रही है बच्चों, जैसे मान लो मैं बोलूँगा यहाँ बाइंड हो गई ड्रग, तो इस साइड का नाम एलोस्टेरिक साइड हुआ, लेकिन इसके यहाँ bind, this binding Of inhibitor, inhibitor हो गया यही जो बाइंड हो रही है, at allo at allosteric site changes the shape of the active site, active site की शक्ल बदल गई in such a way that substrate can not recognise. अब सबस्ट्रेट को पता नहीं लग रहा, मैंने वो पहचान ही नहीं पा रहा मेरी जगह कहाँ है, वो सबस्ट्रेट को जगह नहीं मिल recognise it. If the bond formed between the enzyme and an inhibitor, ये जो ड्रग मालिक्यूल को इस वक्त हम इनहिबिटर बोलेंगे, यहाँ जाकर घुस गया हुआ है, बैठ गया हुआ है, चाहे यहाँ बैठा चाहे यहाँ बैठा, अरे बैठना तो है, सारी उम्र थोड़े बैठना है इसे। मैंने पहले कहा कि इसकी ड्यूटी थी इनहिबिटर की कि जा अटैक कर वापस आ जा, जा अटैक कर वापस, जा अटैक कर वापस आ, दो तीन दिन में बीमारी को ठीक कर। लेकिन मान लो कि इतनी दोस्ती पक्की हो गई यहाँ पर कि जफ्फे लगा के बैठ गए, इनहिबिटर छोड़ नहीं रहा है इसको, तो फिर क्या होगा, ये इसके फेवर में नहीं होगा, एंजाइम की शेप चेंज हो जाएगी। तो ऐसे एंजाइम को बॉडी बर्दाश्त नहीं करेगी, और बॉडी को पता क्या बोलेगी एंजाइम को, गेट आउट फ्रॉम here. अब अंग्रेजी में नहीं बोलेगी, body will discard the enzyme along with the inhibitor, उसको यहाँ क्रश करके रख देगी और उसको भगा देगी वहाँ से। If the bond form between the enzyme and an inhibitor is a strong covalent bond, strong covalent and cannot be broken easily, then the enzyme is blocked permanently. और एंजाइम को ब्लॉक कर दिया, दिया जाएगा। The body then, फिर बॉडी के then degrades the enzyme inhibitor complex and synthesize the new enzyme. तो मैंने कहा कि ब्लॉक करेंगे। अगर कोई बार बार आप फ़ोन भी करते हैं, कोई बंदा बार बार आपको तंग कर रहा है, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, आप उसका नंबर ब्लॉक कर देते हैं। तो बॉडी का भी यही सिस्टम है कि एलोस्टेरिक साइट पर आने वाला, अरे आ जा तू कोवलेंट बॉन्ड बना, उसके बाद चला जा, और एंजाइम की जो एक्टिविटीज़ है उस पर चेक करके चला जा, बॉडी को एक्शन नॉर्मल करके चला जा। लेकिन अगर ये जो ड्रग का मालिक हो रहा है जिसको इनहिबिटर बोल रहे हैं, एलोस्टेरिक साइट पर लग गया और वहाँ से जाने का नाम नहीं ले रहा है, जाना चाहिए इसको, और नहीं जाता है तो क्योंकि फिर एंजाइम की शेप चेंज होगी तो वहाँ तो काम नहीं चलेगा, नॉर्मल वर्क तो होगा ही नहीं। और ऐसी सिचुएशन में बच्चों क्या होगा कि बॉडी इसको डिस्कार्ड करेगी, इसके फंक्शन को ब्लॉक करेगी। और इसको आप, आप ऐसा करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, शाबाश। पहले आप स्क्रीनशॉट लें यहाँ इसका, और उसके बाद फिर हम थोड़ी देर के बाद फिर हम दोबारा मिलते हैं बच्चों आपके साथ, ठीक है। बच्चों हम अब पढ़ते हैं रिसेप्टर एज Drug Targets। तो अब क्या करते हैं, अब रिसेप्टर क्या होते हैं, रिसेप्टर भी प्रोटीन्स होती है, इनका काम मैसेज के साथ लेन देन होता है इनका। मैसेज ये कहाँ पर होते हैं, सेल की मेम्ब्रेन के बाहरली साइड प्रोजेक्शंस होती हैं, और ज़्यादातर ये मेम्ब्रेन के अंदर ही होते हैं। देखो ये प्रोजेक्शंस हैं बाहर को, ये जो receptors हैं बाहर दिखाई दे रहे हैं, receptors are are proteins that are crucial to body's communication. Body communication के लिए बड़े ज़रूरी हैं।
कम्युनिकेशन प्रोसेस के लिए majority of these are embedded in the cell membrane. देखिए सेल मेम्ब्रेन के अंदर है सारे ही एम्बेडेड इन द सेल मेम्ब्रेन, तो सारे सेल मेम्ब्रेन मेजॉरिटी पोर्शन इसका सेल मेम्ब्रेन के अंदर एम्बेडेड रहता है। Receptor proteins are embedded in the cell membrane in such a way that their small part possessing active site projects out of the surface of the membranes and opens on the outside region of the cell membrane. <coughs> तो इसका क्या मतलब है कि रिसेप्टर जो है ये सेल मेम्ब्रेन के बाहर के लिए प्रोजेक्शंस हैं, मेजॉरिटी पोर्शन इसका अंदर ही रहता है और थोड़ा सा पोर्शन जो बाहर को रहता है सेल के खुला हुआ, और इस पोर्शन को बोलते हैं active site of the receptor. Active site याद रखिएगा। <coughs> अब आता है in the body message between two neurons and that <coughs> between neurons to muscles is communicated through certain chemicals. Body में क्या होता है, मैसेज आता है मसल्स के डिफरेंट पार्ट के लिए, और वो बेसिक यूनिट क्या है उसका, जो ट्रांसमीटर, ट्रांसमीटर कौन है वो, वो है neurons. In the body message between two neuron, दो न्यूरॉन्स के बीच में न्यूरॉन्स होते हैं मैसेज, ये मैसेज ट्रांसफर करने के लिए, and that between neurons to muscle, neuron to neuron और neuron to muscles is communicated through certain chemicals. Chemicals के जरिए जाएगा। These chemical known as chemical messenger, इनको बोलते हैं chemical messengers, are received at the binding site of receptor proteins. जो भी मैसेज आएगा ये बाइंडिंग साइट है रिसेप्टर प्रोटीन्स की, वो मैसेज न्यूरॉन्स या न्यूरॉन्स के थ्रू आएगा या न्यूरॉन्स से इसमें मसल्स में आएगा, फिर मसल से न्यूरॉन्स में आएगा, तो रिसीव इसी पॉइंट पे होगा, रिसेप्टर वाली साइड पे कि ही रिसीव होगा। To communicate a message shape of the receptor site changes. जब मैसेज देना है तो शेप चेंज हो जाएगी। जैसे यहाँ देखिए ये आ रहा है हमारा मैसेंजर आ रहा है, केमिकल मैसेंजर मैसेज लेके आ रहा है यहाँ पर, और ये जब यहाँ आ रहा है तो शेप ऐसी ऐसी है, और जैसे ही इसने इसको टच किया, मैसेज दिया, तो इसकी शक्ल देखना, यहाँ नीचे को खड्डा ऐसा बना हुआ है, ये खड्डा नहीं है यहाँ पर, तो इसकी शेप चेंज हो गई, और इससे मैसेज दिया और निकल गया, फिर शेप दोबारा वैसी हुई। तो हमने लिखा है कि रिसेप्टर रिसीविंग ए ए वाली शक्ल जो है, receptor receiving chemical messenger, chemical messenger को रिसीव कर रहा है। बी में हमने लिखा है shape of the receptor changes, change attachment of messenger, जैसे ही मैसेंजर ने अटैचमेंट किया तो इसकी रिसेप्टर की शक्ल शक्ल चेंज हो गई। और फिर ये तीसरे में लिखा receptor regain structure after removal of chemical messenger, जैसे मैसेज लिखा, जो मैसेज भेजना था वो दे दिया, फिर वापस अवसर मैसेज कौन सा, कोई चिट्ठी, अरे मैसेज देना है, दिमाग को ही मैसेज भेजना है, कोई मैं उंगली पर कोई बिच्छू बैठा हुआ है या किसी ने चिंडू फोड़ दिया हुआ है, तो मैसेज वहाँ से आ गया थ्रू न्यूरॉन्स के थ्रू, केमिकल्स के थ्रू, बॉडी के थ्रू, और बॉडी में जो केमिकल्स होते हैं neuron to neuron, neuron to muscles, और इस तरह से पहुंचा। और जो कार्रवाई सारी हुई सेल, सेल की बाहरली मेम्ब्रेन पर, ये थे रिसेप्टर, उन्होंने ये इसको रिसीव किया और रिसेप्टर के ओपनिंग साइड पर रिसीव हुआ, और जैसे अभी नज़दीक आया था शक्ल ऐसी थी, जैसे इसने टच किया शक्ल बदल गई, और टच करने के बाद वापस गया, मैसेज ड्रॉप करा सेल के अंदर और यहाँ चला गया, और एक सेल फिर दूसरे को ऐसे कम्युनिकेट करता है। ये होता है रिसेप्टर का जो तरीका मैसेज को ड्रॉप करने का। दस come chemical messenger give message to the cell without entering the cell. तो इसमें सबसे बड़ी खास बात यह है कि जो केमिकल्स मैसेज लेके आ रहे हैं, ट्रांसमीटर जिनको हम बोलते हैं, वो सेल के अंदर नहीं घुसे हैं, बाहर से टच किया, मैसेज ड्रॉप किया और चलते पड़े। देखो यहाँ मैसेज का सिग्नल दे रहा हूँ मैं, यहाँ ये मैसेज है, ये सेल मेम्ब्रेन है, ये ऊपरली साइड जो ये है जो ऊपर बनाया हुआ मैंने, ये outer surface of cell membrane है, और अंदरली है inner surface of cell membrane, और यहाँ से देखो सिग्नल जा रहे हैं। ये ए वाली डायग्राम, बी वाली और सी वाली, ए बी सी। अगर आप ये तीन डायग्राम में बनाकर ये तीन लाइनें भी लिख दो ना, तब भी मैसेज क्वेश्चन समझ आ जाता है कि कहने क्या जा रहे हो आप। अब सर ये क्या आपने आउटर सेल मेम्ब्रेन, ये inner cell membrane, receptor protein दिखाई हुई है यहाँ पर, और ये बाइंडिंग साइट दिखाई गई है जो ओपनिंग है बाहर से, outer surface of the cell membrane दिखाई गई है जहाँ ये एक्टिव साइट है, और इसको मैंने सिर्फ यहाँ रिसेप्टर दिखाने की कोशिश करी है, ये छोटे छोटे दाने जैसे जो है, तो रिसेप्टर ही हैं जो आप बोले होते हैं क्या है, प्रोटीन्स होते हैं। फिर आप बोले सर एंजाइम और इसमें क्या फ़र्क है, एंजाइम जो होते हैं वो कैटलिस्ट होते हैं, तो ये इनका काम है सिग्नल्स को रिसीव करना और आगे ट्रांसमिशन करना। There are large number of different receptors in the body that interact with different chemical messengers. Different किस्म के केमिकल मैसेंजर्स आ रहे हैं तो रिसेप्टर भी डिफरेंट किस्म के हैं, बॉडी में बहुत सारे रिसेप्टर भी होते हैं। These receptor show selectivity, तो ये भी सिलेक्टिविटी। अब कहाँ का मैसेंजर है भाई, और मैसेज कोई ऐसे ऑर्गन के लिए भेजा जा रहा है तो वहाँ के रिसेप्टर भी उसी तरह के होंगे। आँख वाला है तो आँख वाली साइड है, दिमाग वाला है दिमाग वाली साइड जा रहा है, तो जैसा मैसेज है वैसे ही रिसेप्टर भी होता है इसका। तो रिसेप्टर भी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, होते हैं बहुत सारे बॉडी में, तो अपने सिलेक्टिविटी होती है इनमें, कौन सा मैसेज आ रहा है और किसकी ड्यूटी है रिसीव करना। जैसे हर जगह डिपार्टमेंट बने होते हैं, यहाँ भी for and for one chemical messenger over the other because their binding sites have different shapes, क्योंकि बाइंडिंग साइट डिफरेंट है, जो मैसेंजर आएगा जिसकी जैसी जैसी जगह शक्ल बनी होगी वैसा ही बाइंड होगा, तो जिस शेप का मैसेंजर है उसी शेप की उसकी बाइंडिंग साइट भी होती है। जैसे जिस चीज़ का सिग्नल है वो वही सिग्नल पकड़ेगा। जैसे अगर किसी फ़ोन का नंबर है तो वो डायलिंग वही नंबर होगा जिसको डायल कर रहे हो आप, दूसरा डायल नहीं होगा। अब आता है इसके बाद ये छोटी सी लाइन है, एंटर करिए लास्ट में, drugs that bind to the receptor sites and inhibits its natural function are called antagonist. नई चीज़ आ गई, मान लीजिए दवाई है और ये दवाई यहाँ बाइंड कर रही है तो इस दवाई को हम एंटागोनिस्ट बोलेंगे। These are useful when, और करती क्या है, कुछ दवाई जैसे ही यहाँ आ गई तो इसको ब्लॉक कर देगी फंक्शंस को। These are useful when blocking of message is required. जब कोई मैसेज ब्लॉक करना है किसी चीज़ का कि वहाँ मैसेज नहीं जाना चाहिए तो वो दवाई दे देते हैं वहाँ पर। There are other types of drugs that mimic the natural messenger by switching on the receptor. These are called agonists. तो ऐसी दवाइयाँ जैसे ही किसी उस इसके रिसेप्टर के ऊपर एक्शन करेंगी वो और वहाँ स्विच ऑफ स्विच ऑन कर देगी मैसेज का, तो उनको एगोनिस्ट बोलते हैं। These are useful when there is lack of natural chemical messenger. जब lack of natural chemical messengers हों तो हम इस किस्म के मैसेंजर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चों। तो ये था हमारा Drug Targets जो थे, उसमें एक तो हमने पढ़ा receptors और एक पढ़ा enzymes as Drug Targets। तो बच्चों शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और इस तरह से पढ़िए भी। Thank you, all the best.